जब हमें पहली बार पता चला कि हमारी बेटी ठीक से सुन नहीं सकती, तो दिल को एक सदमा सा लगा. फिर हमने उसकी कमजोरी के बज़ाए उसकी सुनने की ताकत पर ध्यान देना शुरू किया, तो उसकी जिन्दगी बदर है. अपने कस्टमाइस हीरिंग एड के साथ अब वो अच्छे तरह सुन भी सकती है और बोल भी सकती है. मेरी हेरिंग इंपेर्मेंट की बज़े से लोग हमेशा मुझे टेकनिकल फील्ड या रिसर्च फील्ड में जाने को बोलते थे. क्योंकि CEO's को तो लोगों से मिलना पड़ता है, उनसे बात करनी पड़ती है. Thank God मैंने उस वक्त लोगों के बज़ाए अपने दिल की सुनी. वरना ना मैं अपना स्टार्ट अप करता और ना ही इतना सक्सेस्फुल होता है. बरसे बिना ही आँख से बदली चली गई, चाहा था जिसको दिल से वो दिल्ली चली गई. सोचा कि जान दे दुमें बिजली के तार से, खंभे पे मैं चड़ा था कि बिजली चली गई. रिटायर्मेंट के बाद मैंने सुचा था अपना पैशन फॉलो करूँ और ये कम सुनने की समस्या भी मेरे सामने चट्कान की तेरा आकर खड़ी हो गई थी. लेकिन मैं नहीं जानता था कि सही टेक्नीक और रिस्पॉंसिबल इलाज मिल जाए, तो मैं अपनी सुनने की छमता नियर नॉर्मल कर सकता हूँ. मेरे घरवालों को पता नहीं कि अब मैं सुन सकता हूँ. इसी चक्कर में मैंने दो महिने में तीन बार अपनी वसियत बगल दिये। आप में से कितने लोग जानते हैं कि अगर हमारी हियरिंग दस या बीस परसंट भी हो, तो उसे टेक्नोलोजी यानि हियरिंगे और कॉक्लिर इंप्लैंट से निया नॉर्मल किया जा सकता है। मरीज की जरूरत पैचानना और सही डागनॉसिस करना यही इलाज को सफल बनाता है। तो आईए मिलका हियरिंग हेल्थ अवेरनिस पूरे देश में फैलाएं। करना तो नहीं हेल्थ आईएं। करना यहीं हेल्थ आईएं। आए, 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 आए